तो दोस्तों पिछले वीडियो में हम लोगों ने अपने अप्लिकेशन को फेस्टिबल कोईट अप्लिकेशन को जिसके अंदर बेसिकली दोस्तों हम लोग फेस्टिबल से रिलेटेड शायरियां सो करने वाले उस application को दूस्त हम लोग ने यहां तक design कर लिया था तो आज किस वीडियो में दूस्त हम लोग यहां पर आगे का process करने वाले जो कि दूस्त हमारा रहेगा कि यह वाला layout कुस तरीके से design कर सकते हैं तो इस layout को design करने के बहुत सारे तरीके हैं जैसे कि दुस्थो आप लोग माली जैप लोगों के पास एक सो से जादा फेस्टिवाल का लिश्ट है, तो दुस्थो आप लोग यहाँ पे basically रहेगा कि दुस्थो आप लोग रिसाइकल व्यूठ का यूज कर लीजिए, अगर माले दूस्तों दुचार फेस्टिबल का लिष्ट है तो दूस्तों आप लोग ऐसे भी design कर सकते हैं तो अब दूस्तों मैं यहाँ पर आप लोगों को ऐसे ही design करके बताने बालाओ मिन्मोली किस तरह के से हम लोग कर सकते हैं मतलब दोस्तों recycle view का use करेंगे तो आप लोगों के पास जितना भी festival रहेगा उसको बड़ी आसानी से दोस्तों आप लोग यहाँ पर manage कर सकते हैं अगर दोस्तों आप लोग recycle view का use नहीं करते हैं तो एक अग करके आप लोगों को सारे को design करना पड़ता है तो चली दूस्तों हम लोग FIFA करके इसारे को यहाbada design करेंगे तो सबसे पहले दूस्तों हम लोग यहाँ पर शेम्पल सा layout पहले यहाँ पर इसके लिए बीस ले दूस्तों यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो हमारे पास यहा पर क्या है एक card है उसके अंदर एक image है और यहाँ पे कुछ टेस्ट लिखा हुआ है तो उसी परकास से दूस्त हमारे पास एक पहले card view लेंगे उसके बाद उसके अंदर image view लेंगे एक test view लेंगे card view के अंदर set on के लिए listener लगा लेंगे इसी परकास से बिसे लिए दूस्त हम लोगों को यहाँ पे डिजाइन करना होता है इसके जगह पर दूस्त आप लोग grid layout का भी यूज कर सकते थे तो बुए ने बोला जेकि बहुत सारे तरीके होता है जैसे यहाँ पर आप लोग देखे grid layout दिया गया तो इसका भी आप लोग यहाँ पर यूज कर सकते थे दो बेसिकली दोस्तों मैं यहाँ पर symbol size रखने बाला हूं तो मैं यहाँ पर search कर लेता हूं card view card view यहाँ पर आप लोग देखें इसको मैं यहाँ से drag and drop करूंगा और इसको सबसे पहले toolbar से concentrate करतेंगे और इधर से concentrate करतेंगे और इसका margin है इधर से 16 dp देदेंगे उपर से भी 16 dp देदेंगे इस तरीके से और यहाँ पर इसका height width है basically दोस्तों मैं यहाँ पर आप लोग देखें यह आ गया उसके बाद basically दोस्तों इसका height भी मैं यहाँ पर 300 dp करने लोगा बाद में इसको हम लोग change भी करेंगे ऐसा नहीं कि जो है वही रने देंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो दोस्तों basically हमारे पास यहाँ पर एक card जैसा बनके आ गया अब दोस्तों इस card का अंदर basically दोस्तों हम लोग यहा यहाँ पर image का यूज करेंगे तो इसको पहले हम लोग यहाँ पर इस तरीके से कर देंगे इसके अंदर basic दोस्तों हम लोग constant layout को यहाँ पर implement करेंगे ताकि दोस्तों हम लोग image बगएर अच्छी तरीके से यहाँ पर match parent wrap content कर देते हैं इस तरीके से आप चलते हैं हम लोग design tab के अंदर और यहाँ पर दोस्तों हम लोग पहले image view को drag and drop करते हैं इसके अंदर यहाँ पर कोई image लेना होगा तो हमारे पास image तो पहले है नहीं तो पहले हम by Android studio के अंदर कुछ image को यहाँ पर drag and drop कर लेता हम तो यहाँ पर देखेंगे तो दूस्तों हमारे पास कुछ image था जिसको मैंने यहाँ से copy कर लिया और दूस्तों हम लोग यहाँ पर draw वल कर अंदर यह सारे image को यहाँ पर paste कर देता हैं ताकि दूस्तों हम लोग अपने program के अंदर application के अंदर यूज कर पाएं तो इस तरह किस image तो हो गया अब दूस्तो हम लोगों को यहाँ पर constant करना होगा तो यहाँ पर खुलने देजिए constant वाला तो यहाँ पर आ चुका है तो इसको मैं इधर से constant कर दूँगा और इधर से कर दूँगा और top से image को constant कर दूँगा तो इस तरीके से हो गया और दूस्तों हम लोग यहाँ पर इसको match parent match parent नहीं कर कर लेता हूं 150 भी जादे हो गया तो 132 DP इस तरीगे से कर देते हैं एक बार यहां से चेक कर लेते हैं क्या दिये हैं इसका 132 DP दिये तो यह हो गया हमारा और इसका हाइट है 90 मतलब 91 DP दे देते हैं हाइट इसका 91 DP और हाइट इसका 91 DP इस तरीके समय यहां पर कर देता हूं तो इसका जो हाइट भीट है वो एड़ेस्ट हो जाएगा एक एक इसका प्रोपर्टी और इमेज का फिट XY इस तरीके से यहां पर होता है मैं आप लोगों को Dallas मैं घंगा ऑंग यहां पर करते इसका फिट gast वाई इस तरीके से कर देंग तो यह हमारा इमेज वो इस तरीके से fit हो जाएगा तो आप लोग देखेंगे तो दूस्ते ये नहीं है इस तरीके से और इसको basically दूस्तों मैं यहाँ से इसको निचे से constant करते है। इस तरगे से constant करते हैं, उपर से margin 8 dp देदेगे, और इ Gulf में। इधार से constant करतेंगे, इधार से भी margin 16 dp देदेंगे, 8 dp देदेंगे और इधार से भी margin 8 dp देदेंगे, तीस तरगे से basically यह हमारा हो गया, आप दोस्तों यह match parent लिखा हुआ है, तो match parent इसको रहने देंगे, और निचे से भी margin इसको 8 dp दे देते हैं, horizontal divider को, तो यह भी हमारा हो गया, अब दोस्तों मैं यहाँ पर test view को drag and drop करता हूँ, test view को यहाँ से, इस तरीके से, और test view को भी मैं यहाँ से constant करने बाला हूँ, इस तरीके से यह हमारा test view आ गया, अब इसको मैं divider के नीचे constant करने बाला हूँ, basically दोस्तों, एक काम करते हैं, पहले, इस test view को यहाँ से मैं delete कर देता हूँ, और जो यह constant layout है, इसको, यह जो हमारा constant layout है, basically, इसको मैं यहाँ पर match parent पहले कर देता हूँ, ताकि दोस्तों, आम लोगों constant करने में कोई भी problem नहीं आए, इसको मैं इसके साथ यहाँ पर constant करूँगा, उपर से margin 8DP देंगे, इस तरीके से, अब दोस्तों, यहाँ पे test view को यहाँ से अच्छी तरीके से यहाँ पर constant कर सकता हूँ, अब दोस्तों यह test view आ गया इसको मैं divider के साथ constant करूँगा इधार से इसके साथ इस तरके से आ गया अब margin इसको basically दोस्तों हम लोग यहां से दे सकते हैं margin उपर से देदेंगे हम लोग 16DP देदेते हैं इधार से भी 16 देदेते हैं और इसको इसी तरीके से रनने देते हैं तो इस तरीके से basically दोस्तों यहां पर क्या करेंगे यह हमारा card भी हुआ इसका जो height width हम लोग ने इस तरीके से दिया था, अब इसको match constant कर देंगे, match constant नहीं, sorry यहाँ पे हम लोग wrap content कर देंगे, और इसको भी दोस्तों हम लोग यहाँ से wrap content कर देंगे, यह था हमारा उपर बाला बाढ़ गया, तो इसको मैं manually set कर देता हूं, image का size 132dp, तो card view का view मैं size 132dp देता हूं, 1232dp इस तरीके से, तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे, इस तरीके से हमारा कुछ design यहाँ पे आ गया, अब दोस्तों इसके अंदर हम लोग को क्या चाहिए, यह जो image view, test view है, इसको नीचे से constant करेंगे, और नीचे से margin हम लोग 60dp देदेंगे, तो कुछ उसी तरीके से देखेंगे, तो दोस्तों यह हमारा यहाँ पर design पर सेकली दोस्तों यहाँ पर बनके ready हो गया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ इसको elevation बगएर हम लोगों को देना होगा, तो card view के उपर चलते हैं, यह हमारा card view है, elevation देते हैं, elevation 3dp का, तो थोड़ा यह उपर उट के आएगा, तो यहाँ पर आप लोग देखें, यह थोड़ा उपर उट जाएगा, उसके बाद दूस्तों हम लोग यहाँ पर इसको करते हैं, क्या यहाँ पर design tab में च तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे, यह हमारा इसका जो corner है, थोड़ा गोल हो गया, तो इस तरके से basically दूस्तों हम लोग डिजाइन कर सकते हैं, और दूस्तों इसका जो elevation हम लोग ने दिया है, इसको भी दूस्तों हम यहाँ से 5dp कर देते हैं, थोड़ा और जादे उठ कर लेना, तो मैं एक बार यहाँ पर क्या करता हूँ, इस card view को मैं यहाँ से copy paste कर देता हूँ, यह हमारा card view है, तो यहाँ से हमारा card view है, यह card view है, यह card view, इसी को तो मैं यहाँ से copy करता हूँ, इस तरके से, और इसके नीचे मैं यहाँ पर इसको paste कर देता हूँ, यहाँ पर इदर का हटा लेंगे, इसका हाटा लेंगे, इसका constant हाट गया अब इसको घीज के इदर लाते है ई है सारे को इस card view को पकड़ते हैं और इसका चो constant है, यहां से इस image के साथ कर देंगे तो यह इदर चला जायेगा और दोस्तों इसको हम लोगों को इधार से कर देना constant और top से भी दोस्तों हम लोगों को यहाँ पर constant कर देना है और इसको इधार से हम लोगों को यहाँ से हटा देना है constant बैसे लिए दोस्तों हम लोगों एक जगा पर तीन layout सो कर सकते हैं वो देख लेंगे तो अब दूस्तों आप लोग यहाँ पर देखेंगे अब आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो दूस्तों यह जो card view था 16 16 margin दिये हैं चारो बगल से तो हम लोग इसको 16 16 margin दे देते हैं टॉप से भी 16 dp दे देते हैं और इधार से भी 16 dp दे देते हैं यह दुखेंगे तो दूस्तों यह हमारा बीच में आ गया और भी चाहिए तो हम लोग जादे दे सकते हैं जैसे मैं यहां कर देता हूं 32 40 करते हैं 40 और इसको भी हम लोग यहां से 40 कर देते हैं इस तरह के से देखें तो दूस्तों अब यहां ठीक लग रहा है उसी परकास से बस्तों आप लोगों को यहां पर क्या करना है वह सारी को सारी को आप लोगों को का इससे यहां इस image को पहले मैं यहां से जाके change करता हूँ यह image घहां किया हमारा है यह image है यह इसका जो src यहां पर आप देखे इसको मैं यहां पर कर देता हूँ दुरगा-pooja के लिए दूरगा यहांपर कर देते हैं तो यह दूरगा पुजा बला यहाrec में जाजाएगा उसके बाद बिसेकली दोस्तों हम लोग यहांपर इसको क्या करते है यहां बार्ट यह 15 अगस्त लिग देते हैं और यहांपर एव टेस्ट अलाइमाइन स्य चैन्टर कर इस तरगे से यह हमारा आ जाएगा तो यहाँ पर आप लोग दे सकते हैं अच्छी तरगे से यह हमारा यहाँ पर टेस्ट भी शो हरा उसी परकास से दूस्तों हम लोग यहाँ पर इस टेस्ट को यह जो हमारा टेक्स्ट है इसको भी हम लोग चेंज कर सकते हैं यहाँ पर मैं क चेंज करेंगे नहीं, यह कांड व्युका नाम हम लोग रुख देते हैं, to go. queen 15 रखरा κάνा, तो अगास्थ 15 अच्पीन कांड व्युक सिरती है, इस सेकर दोडसनकों करूем. आइडी बगारे चेंज दूसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ बिसेकली दूस्तों आप लोग यह सारे का आइडी बगारे आप लोग चेंज कर लिजेगा जैसे मैंने यहाँ इस काड व्यू का किये उसी परकास से दूस्तों आप लोगों को यह इमेज व्यू का कर देना इसमें कर देना 15 अगास्त इमेज व्यू उसके बाद डिवाइडर को कर देना 15 अगास्त डिवाइडर उसके बाद दूस्तों टेस्ट व्यू को कर देना 15 अगास्त टीवी इस तरीके से दूस्तों आप लोग उसके उसके बाद इसको भी कर लिजेग यह सारे को आप लोग आई-डी बगेर paid वरना दोस्तों आप लोगों को यह आपर ये डे रहा है वोऔर देते रहेगा तो सिंहको का आप लोगों चेंज कर लिजेगा उसके पाले फाईनल वीडियो हमारा अगला वीडियो देखने के लिए दुस्तों आप लोग चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक पहुम से जरू कर दिजिए